आप कभी भी पार्लर नहीं जाते हो, फिर भी आपके चेहरे पे इतनी चमक कैसे है? आप कौन सा सीरम यूज़ करते हो? आइए मैं आपको बताती हूँ। बहुत से लोग ऐसा सवाल मुझसे पूछ रहे थे। तो सुबह सुबह का टाइम है, यहाँ पे छः बज गया है और अंश अभी सोया हुआ है। तो छः बजे मैं मैं थोड़ा सा उठी, फ्रेश हुई, उसके बाद से गाइज़ यहाँ पे मैं है ना पनीर फाड़ रही हूँ। मतलब है ना सुबह सुबह मेरे हस्बैंड है ना खाने में थोड़ा सा फ्रूट चाट, पनीर और प्रोटीन सेक लेते हैं। तो मुझे है ना पपीता काटने में थोड़ा सा आलस लगता है। यहाँ पे मैं जीरा पानी बना रही हूँ मैं और मेरे हस्बैंड के लिए। बता दूँ कि मैं, हम लोग है ना सुबह में दूध वाली चाय नहीं पीते हैं। हम मैंने डेढ़ के जी दूध को फाड़ लिया है पनीर बनाने के लिए। मेरे हस्बैंड है ना रॉ पनीर खाते हैं गाइस। तो यहाँ पे देखिए इतना थोड़ा सा पनीर निकला है और उसका फटा हुआ दूध कितना निकला है। मतलब है ना एकदम थोड़ा सा पनीर निकला है, डेढ़ के जी दूध का उतना ही छोटा टिफ़िन में गया है और थोड़ा सा और होगा। रूम में आई तो देखी मेरा बच्चा सो रहा था, उसका स्कूल का छुट्टी चल रहा था। मैंने यहाँ पे हस्बैंड के लिए कुछ कपड़ा निकाल दिया ऑफिस जाने के लिए, वो नहाने चले गए और वो नहा के प्रोटीन से एक पी के सब ऑफिस चले गए। मैं भी फटाफट नहा ली। नहाने के बाद आई तो, तो उसी समय देखिए गाइस मैंने बताया ना कि मैं कौन सा सीरम यूज़ करती हूँ। मैं लोरियल का सीरम यूज़ करती हूँ गाइस। लोरियल का सीरम बहुत अच्छा है, आप अपने फेस पे यूज़ कर सकते हो कि आपका फेस है ना हमेशा ऐसे ही यंग रहेगा, चमकते रहेगा, जो आप जैसा सोचते हो वैसा रहेगा। मैं ना कभी भी पार्लर वालर नहीं जाती हूँ क्योंकि मुझे है ना उतना टाइम नहीं है पार्लर जाके अपना skin का ट्रीटमेंट कराओ, फेशियल कराओ। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लिपस्टिक लगाया, वो भी मेरा लिपस्टिक ख़त्म हो गया था वो वाला। तो ये वाला शेड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं ये वाला शेड लगाई। और अपने पुराने अवतार में बाल बांधते हुए <laughs> मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता है, ऐसे बाल बांध के मैं रहती हूँ ना तो मुझे काम करने में इजी रहता है, खाना वाना बनाने में। और मैंने गाल पे थोड़ा सा अपने चीक पे थोड़ा सा टिंट लगा लिया क्योंकि इससे नेचुरल लुक आता है। कभी कभी मन करता है तो लगा लेती हूँ। फिर मैंने सिंदूर लगा लिया और अंश तब तक सोया ही हुआ है मेरा बेटा। मैं गई उसे उठाई तब भी नहीं उठा। और यहाँ पे मैं ज़ीरा टी पी रही हूँ अपना मॉर्निंग ड्रिंक।